Hello everyone, welcome to my channel. तो आज हम लोग सॉल्व करेंगे Value based questions को, ओके। और यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन क्या है ये हम देखेंगे। तो ये हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन, आइए हम इसको पढ़ेंगे और समझेंगे और फिर सॉल्व भी कर लेंगे। तो क्वेश्चन क्या कहता है ये हम देखेंगे। कहता है in a school out of 250 students of class 6 X students visited an old age home. Okay, 250 student में एक्स स्टूडेंट विजिट करता है कहाँ पर, ओल्ड एज होम में विजिट करता है। ओके, कहता है they entertain them with dance and music, और वहाँ पे वो उनको एंटरटेन करते हैं डांस और म्यूजिक से। They discussed about their families and children, वो उसके फैमिलीज और चिल्ड्रन के बारे में डिस्कस करते हैं। Help them in clearing, cleaning their cupboards, उसके कपबोर्ड्स वगैरह को साफ करने में हेल्प करते हैं। Okay, but 75 childrens refuse to visit, लेकिन उसमें से 75 चिल्ड्रन ऐसे थे 250 स्टूडेंट्स में जो नहीं जाना पसंद किए, है ना, ओल्ड एज होम नहीं गए। अब हम लोगों से क्वेश्चन यहाँ पे कहता है find the number of student who visited old age home, कितने स्टूडेंट हैं जो ओल्ड एज होम विजिट किए उसका नंबर निकालना है। ओके, तो आइए इसको हम यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं। तो यहाँ सबसे पहले हम लोग नोट करेंगे टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास टोटल हैं 250 स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ पे नोट करेंगे 250 स्टूडेंट्स। ओके, अब दूसरा यहाँ पे हम लोगों से कहा गया है नंबर ऑफ स्टूडेंट रेफ्यूज्ड, कितने स्टूडेंट रेफ्यूज कर दिए, तो ये हमारे पास है 75, तो हम यहाँ पे नोट करेंगे 75। ओके, अब देखिए नंबर ऑफ स्टूडेंट विजिटेड, कितने स्टूडेंट गए, तो यहाँ पे दिया हुआ है एक्स स्टूडेंट विजिटेड। ओके, तो हम यहाँ पे लिखेंगे number of student visited X is equal to total minus जितने रेफ्यूज कर गए, तो हमारे पास 250 माइनस ये हो जाएगा 75। ओके, तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, ज़रा आप माइनस कर लीजिए। तो यहाँ पे 10 माइनस फाइव दैट इज़ हमको 5 आ गया, और 5 यहाँ से कैरी, अ, बोरो किए तो 4 आने की 14 माइनस सेवन दैट इज़ 4 हो गया। ओके, और यहाँ पे 1 अपना, अ, यहाँ पे 1 बच गया, तो दैट इज़ ये हमारे पास आ गया 145 स्टूडेंट जो विजिट किए कहाँ पर, तो, अ, ओल्ड एज होम में। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन बी है, कहता है what value is shown by, uh, those students, तो हम यहाँ पे सिंपल सा लिख सकते हैं हेल्पिंग अदर्स, ये वैल्यू इसमें है। ओके, आप कुछ और भी यहाँ पे नोट कर सकते हैं। अभी हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेकंड है और ये कहता है during an earthquake X students of class 6, class 6 के कितने स्टूडेंट हैं, एक्स स्टूडेंट हैं, कितने डोनेट करते हैं, 25 रुपीज़ ईच, है ना, हर एक बच्चा 25 रुपीज़ डोनेट करता है क्लास 6 का। ओके, एंड फिर कहता है 25 students of class six, class six के कित-, क्लास फाइव, क्लास फाइव के कितने स्टूडेंट हैं, 25 स्टूडेंट हैं, और हर एक स्टूडेंट कितना डोनेट करता है, 50 रुपीज़ डोनेट करता है। ओके, कहता है if total amount collected is rupees two thousand, कितना अमाउंट कलेक्ट हो गया, 2000। तो हम लोगों से क्वेश्चन यहाँ पे कहता है find the total, find the number of students of class six who donated, कितने ऐसे बच्चे हैं क्लास सिक्स के जिन्होंने 25 रुपीज़ करके जमा किया। ओके, ये पहला क्वेश्चन। दूसरा, what value is depicted by students. Okay, तो आइए इसको हम सॉल्व करेंगे। पहले हम क्वेश्चन नंबर ए को सॉल्व कर लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिखेंगे total amount. Okay, total amount कितना कलेक्ट हुआ ये तो हमको पता है, और ये कितना हो रहा है तो रुपीज़ टू थाउजेंड, ये हमको पता है। ओके, अब देखिए टोटल अमाउंट हम कैसे निकालेंगे। तो क्लास सिक्स के कितने बच्चे हैं, क्लास सिक्स के एक्स स्टूडेंट दे रहे हैं। ओके, और कितने दे रहे हैं, तो ट्वेंटी फाइव रुपीज़ करके दे रहे हैं। तो आप इसको मल्टीप्लाई कीजिए, यानी कि एक्स इंटू ट्वेंटी फाइव कर लीजिए, प्लस आप देखिए यहाँ पे आ, क्लास फाइव के कितने स्टूडेंट हैं, ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट हैं, और कितना जमा कर रहा है प्रत्येक स्टूडेंट, फिफ्टी रुपीज़। तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, तो ये हो गया twenty five into fifty. Okay, अब ये टोटल अमाउंट हमको यहाँ पे मिल जाता है टू थाउजेंड। चलिए अगला स्टेप हम देखेंगे क्या होगा हमारे पास। तो यहाँ पे हमको मिलता है ट्वेंटी फाइव एक्स, और इसको अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेंटी फाइव फाइव जो कितना होता है वन ट्वेंटी फाइव, और एक जीरो आप लगा दीजिए तो ये हो गया वन थाउजेंड एंड टू हंड्रेड। और आगे हम देखेंगे ये हमारे पास है रुपीज़ टू थाउजेंड। क्लियर। अभी हम नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा ट्वेंटी फाइव एक्स, और ये जो आप देख रहे हैं one thousand two hundred and fifty, ये राइट साइड चला जाएगा तो यहाँ पे माइनस में हो जाएगा। ओके, तो हम यहाँ पे क्या नोट कर लेंगे, rupees two thousand minus rupees one thousand two hundred and fifty. Okay, तो चलिए हम लोग थोड़ा नेक्स्ट स्टेप की ओर देखते हैं क्या होता है। अगला स्टेप हमारे पास यहाँ पे क्या है, तो यहाँ पे हमको मिल जाएगा rupees seven hundred and fifty. Okay, तो ये हमारे पास आ गया ट्वेंटी फाइव एक्स। तो अभी देखिए ये अपना जो ट्वेंटी फाइव एक्स है ना, इसमें हम अगर एक्स को यहाँ पे रखते हैं तो ट्वेंटी फाइव मेरा राइट साइड जाएगा तो वो क्या होगा, डिवाइड में हो जाएगा। ओके, तो आइए इसको हम अच्छे से नोट कर लेते हैं। यहाँ पे हमने एक्स लिखा और ये हो गया हमारे पास सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी, और यहाँ पे डिवाइड हो गया किससे, ट्वेंटी फाइव से। तो अभी हम इसको कैंसिल कर लेते हैं, तो ये देखिए थ्री टाइम्स में कैंसिल हो जाएगा। तो हमको क्या यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ पे हमको मिल जाता है rupees थर्टी। ओके, रुपीज़ थर्टी तो नहीं आएगा, सॉरी ये रुपीज़ नहीं आएगा, ये हमारा नंबर ऑफ स्टूडेंट आएगा। ओके, तो इसको हम कैंसिल कर ले, यहाँ से हमारा ये आएगा थर्टी केवल आएगा, है ना, रुपीज़ नहीं आएगा। नंबर ऑफ स्टूडेंट निकालने हैं, आप देखिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स निकाल लें तो यहाँ पे रुपीज़ नहीं आएगा। ओके, चलिए ये हमारा हो गया। अभी हम आगे अगला स्टेप क्या लिखेंगे वो हम चेक करते हैं, आइए। तो चलिए अगला स्टेप की ओर बढ़ेंगे हम। नेक्स्ट स्टेप में हम नोट करेंगे यहाँ पर, तो हम यहाँ पे नोट करेंगे so number of students of class six who donated equal to thirty, है ना, थर्टी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने डोनेट किया। ओके, ये हमारा आंसर फर्स्ट का आ गया। अब सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे क्या कहता है वो चेक कीजिए। What value is depicted by a students, है ना, स्टूडेंट का कौन सा वैल्यू यहाँ पे हम लोग को दिख रहा है। तो क्वेश्चन नंबर बी पे हम यहाँ पे नोट कर लेंगे सोशल वैल्यू। ओके, सोशल और हेल्पफुल वैल्यू भी हम लिख, लिख सकते हैं, है ना। तो इस तरह से हम यहाँ पे और भी कुछ लिख सकते हैं। What value of students is depicted here. Okay, तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हैं, आप लिख दीजिए एटसेट्रा, है ना, एटसेट्रा आप कुछ और भी डाल सकते हैं। ओके, तो इस तरह से ना हम लोग यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं वैल्यू बेस्ड के सारे क्वेश्चंस को। So I hope this video lesson is helpful for you. So like this video and share with others, okay, and do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon to get the notification of upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.